नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे ही होंगे। तो आज का जो वीडियो का टॉपिक होने वाला है वो Xiaomi की तरफ से जो अपकमिंग मोबाइल आने वाला है Redmi Note 12 Pro के बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो का शुरू से लेके लास्ट तक देखते रहिए अगर आप खरीदने का सोच रहे हो तो। मेरा नाम है कौस्तुभ एंड आप देख रहे हो कौस्तुभ यूट्यूब चैनल। तो चले बिना देर की इस वीडियो को शुरू करते एंड जानते हैं इस मोबाइल में क्या क्या Features आने वाला है, क्या क्या अपग्रेड किया गया है। रेडमी जो 11 प्रो था तो उसके चलते इस मोबाइल अच्छा होगा कि नहीं, आज के इस वीडियो में हम यही बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। तो जैसे कि Redmi Note 12 सीरीज के अंदर फाइव डिफरेंट मोबाइल लॉन्च हुआ है, उनसे ये मॉडल Note 12 Pro है। तो फर्स्ट बात कर लेते हैं डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में। डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही प्रीमियम फील देता है। मुझे पता है बहुत सारे लोगों को ये डिजाइन पसंद आएगा because ये जो डिजाइन है सिमिलर टू आईफोन। मोबाइल का पीछे में आपको ग्लास बैक आपको देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही अच्छा है, एक प्रीमियम सा फील आपको देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों इस मोबाइल में आपको प्लास्टिक का फ्रेम, प्लास्टिक का बॉडी आपको देखने को मिलेगा, वो मुझे अच्छा नहीं लगा है, तो यहाँ पे मेटल देना चाहिए था। एंड प्लास्टिक का बॉडी होने के कारण ये जो मोबाइल है बहुत ही वेट लेस है, मतलब इसका जो वेट है बहुत ही कम है, जिसका वेट है 187 ग्राम्स। सबसे बढ़िया बात है यहाँ पे आपको I P fifty three का सर्टिफिकेशन भी मिलता है जो कि बहुत ही अच्छा है। ये जो बजट रेंज मोबाइल होता है तो इस मोबाइल में आपका जो I P fifty three का जो सर्टिफिकेशन है वो आपको इस मोबाइल के साथ देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको नीचे के साइड में आपको टाइप सी का पोर्ट आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको स्पीकर का ग्रिल आपको देखने को मिलेगा, माइक देखने को मिलेगा एंड इसके साथ साथ आपको डुअल हाइब्रिड सिम का स्लॉट भी आपको देखने को मिलेगा। एंड टॉप साइड में आपको हेडफोन का jack, secondary speaker and mic and इसके साथ साथ आईआर ब्लास्टर भी आपको देखने को मिलेगा। इस मोबाइल में रेडमी का सभी मोबाइल में आपको आईआर ब्लास्टर देखने को मिलता है, तो इस मोबाइल में भी आपको आईआर ब्लास्टर का सुविधा भी आपको दिया गया है। तो ये हो गया Redmi Note 12 Pro का फिजिकल ओवरव्यू। तो आप बात कर लेते हैं इसका डिस्प्ले के बारे में। तो इस मोबाइल के आपको देखने को मिलेगा 6.67 इंच का OLED 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले जो 1 बिलियन कलर को सपोर्ट करता है and Dolby Vision H D R ten plus का भी सपोर्ट इस डिस्प्ले के साथ आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही बढ़िया एंड एकदम क्रिस्टल क्लियर आपको video quality, photo quality, image quality आपको देखने को मिलेगा इस डिस्प्ले के साथ। एंड इस डिस्प्ले का जो पीक ब्राइटनेस है वो आपको 900 निट्स आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा एक डिस्प्ले होने वाला है, क्योंकि आउटडोर्स में ये जो डिस्प्ले है बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिलेगा। आईफोन में जहां पे आपको 1200 निट्स पीक ब्राइटनेस आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे लो बजट में आपको 900 निट्स का ब्राइटनेस आपको देखने को मिलेगा एंड जिसका पिक्सल डेंसिटी है 395।
लेकिन इस मोबाइल में मुझे एक चीज़ खराब लगा है, मिसिंग लगा है, इस डिस्प्ले में कोई भी प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये बीस पच्चीस हजार का मोबाइल में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का यहाँ पे प्रोटेक्शन देना चाहिए था, लेकिन इस वाला मोबाइल में आपको ये सुविधा देखने का नहीं मिलेगा। एज पर द प्राइस इस मोबाइल में रहना चाहिए था। अब बात कर लेते हैं कैमरा के बारे में। तो डिस्प्ले का टॉप में एक पाँच होल सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिलेगा इस मोबाइल के साथ। एंड बैक में आपको जो प्राइमरी कैमरा है वो सोनी का I M X seven sixty six sensor आपको देखने को मिलेगा। एंड जिसका मेगापिक्सल है 50 मेगापिक्सल आपको प्राइमरी कैमरा का जो पिक्चर क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आपको 50 मेगापिक्सल का कैमरा आपको देखने को मिलेगा। एंड इसके साथ साथ ये जो 766 जो सेंसर है सोनी का, ये बहुत ही बढ़िया एकदम पिक्चर क्वालिटी देता है। तो पिछले वाला बहुत सारे मोबाइल में सोनी का 766 सीरीज का जो सेंसर है वो आपको देखने को मिलता है, तो उसका जो पिक्चर क्वालिटी है ठीक ठाक है एज पर द प्राइस. तो यहाँ पर अगर कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो इसमें आपको 5G का भी सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। एंड इसके साथ साथ डुअल जो 4G LTE का सपोर्ट भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे इसके साथ साथ dual band WiFi and Bluetooth 5.2 का भी सपोर्ट इसमें देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा है। कनेक्टिविटी में यहाँ पे कोई भी कंजूसी नहीं किया है Xiaomi ने। एंड इसके साथ साथ दोस्तों सिक्योरिटी के लिए इस मोबाइल में आपको देखने को मिलेगा इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, जो बहुत ही अच्छा है। जो फिजिकल जो फिंगरप्रिंट सेंसर होता है वो आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट्स आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको डिस्प्ले फिंगरप्रिंट ही देखने को मिलेगा। एंड इसके बाद अगर पावर के बारे में बात करें तो यहाँ पे पावर में आपको 5000 मिली एम्पियर का बैटरी आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा है इस वाला मोबाइल में। जो प्राइस रेंज है इस मोबाइल में आपको 5000 का एक बड़ा वाला बैटरी आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अगर ये बैटरी आपको कम लगता है तो यहाँ पे आपको 120 वाट का एक सुपर फास्ट चार्जर आपको इस मोबाइल के साथ इन द बॉक्स देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा है। बहुत सारे मोबाइल तो चार्जर भी नहीं देता है, उसके लिए आपको अलग से 2000 रुपया खर्च करके वो जो एडाप्टर है उसको भी खरीदना पड़ता है। तो यहाँ पे आपको 120 वाट का चार्जर भी, एडाप्टर भी इसके साथ आपको देखने को मिलेगा। तो आप बात कर लेते हैं इस मोबाइल का हार्डवेयर के बारे में। तो यहाँ पे हार्डवेयर के बारे में अगर बात करते हैं तो यहाँ पे आपको मीडियाटेक का Dimensity 1080 6 nanometer base processor आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड ये जो प्रोसेसर है ये 8 कोर प्रोसेसर है, जहाँ पे आपको 2 कोर देखने को मिलेगा Cortex A seventy eight and six core आपको देखने को मिलेगा कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव। ये जो A seventy eight and A fifty five जो कोर है बहुत ही अच्छा ये प्रोसेस कर पाता है, जो काम है जो प्रोसेस है उसको हैंडल कर पाता है बहुत ही अच्छा तरीके से स्मूथली।
तो यहाँ पर आपको ये वाला जो कोर है आपको देखने को मिलेगा। एंड ये वाला जो प्रोसेसर है डायमेंसिटी का 920 जो प्रोसेसर आया था उसका ही अपग्रेडेड वर्जन है 1080। तो इसके बाद अगर बात करें इसका जो वेरिएंट है तो यहाँ पे आपको six G B and eight G B का रैम का वेरिएंट आपको देखने को मिलेगा, जो कि है L P D D R four X. And इसका जो स्टोरेज का जो टेक्नोलॉजी है वो है U F S three point one का स्टोरेज के साथ ये वाला मोबाइल आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा है। तो इसके बाद अगर बात करें ये मोबाइल कब इंडिया में आएगा, तो ये मोबाइल इंडिया में आने में थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि थोड़ी दिन पहले ही चाइना में लॉन्च हुआ है, तो इसके लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा। आप अगर सोच रहे हो कि ये मोबाइल खरीदेंगे तो थोड़ा दिन वेट कर लीजिए, क्योंकि इसका जो प्राइस होगा जब लॉन्च होगा तो उस टाइम इसका जो प्राइस होगा बहुत ही बड़ा देगा कंपनी, क्योंकि जो नया मोबाइल आता है उसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। तो इसके लिए आप थोड़ा वेट कर लीजिए, उसके बाद ही इसको रिसर्च कीजिए, थोड़ा रिव्यू देखिए, उसके बाद ही इसको खरीदिए। तो आज के लिए यही है। अगर इस video से आपका कोई भी इंफॉर्मेशन मिला है, आपको अगर कोई जानकारी मिला है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड video को लाइक भी कर दीजिए। एंड ऐसे ही Technology रिलेटेड video पाने के लिए साइड में जो बेल वाला आइकन है उसको भी क्लिक करके ऑल कर दीजिए, क्योंकि मैं जब भी कोई भी video अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपके पास ही video पहुंच जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नया टॉपिक के साथ। आज के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।